बर्फ किसे पसंद नहीं होती है और उसके साथ एक सांत वातावरोण मिल जाए तो मानो सोने पर सुहागा पत्नी टाप एक ऐसा ही स्थान है और यह एक बेहदिक खुबसूरत हीली स्टेसन भी है जो जम्मूराजी के उधंपुर जिली में परता है दोस्तो एक बार फिर से आपका अपनी यूट्यूब चैनल एंडलेस जरनी पर एक बार फिर स्वागत है दोस्तो इसी क्रम में आज हमारा जो वीडियो है वह है पत्नी टाप का जो कि जम्मूराजी के उधंपुर जीले में परता है दोस्तो अगर पत्नी टाप के दूरी की बात की जाये तो जम्मू से पत्नी टाप की दूरी लगभग 109 km के आज पास है जो कि वाया NH44 के माध्यम से जाते हैं और अगर कट्रा से पत्नी टाप की बात की जाये तो यहां से 86 km पड़ता है जो कि NH244A और NH44 से होकर जाता है और इसके अलावा उधामपूर में तो पत्नी टाप है ही उधामपूर से पत्नी टाप के दुरी लगभग 47 किलिम्टर के आज़ पास है दोस्तो इस समय अप्रेल का महीना है इस वज़से हमें स्नोफाल और स्नो तो देखने को नहीं मिल दा है लेकिन अगर आप यहाँ पर जनवरी फरवरी के महीने में आते हैं तो आपको यहाँ पर स्नोफाल और अच्छा खाजा स्नोफ देखने को मिल सकता है दोस्तो आप लोग अकसर पत्नी टाप आते होंगे तो पत्नी टाप में जो मेन पहाड है वहीं पर जाते होंगे लेकिन आप उस पहाड के पीछे की तरफ जाएंगे तो आपको इस तरह का पिक्निक स्थल दिखाई देगा जहाँ पर बच्चों के खेलने के लिए मनरंजन के लिए धेर सारे संसाधन उपलब्द है जैसा कि आप वीडियो में सामने देख सकते हैं कई प्रकार की सुविधाएं हैं यहाँ पर बच्चों के लिए और काफी खोपसूरत जगह था यह दोस्तों आप मौके पर जितने भी संसाधन देख रहे हैं इसके लावा दोस्तों पत्नी टाप में रूपवे भी है जिसका माध्यम से आप नीचे से पहाड़ पर उपर जा सकते हैं तो फाइनली दोस्तों हमने वीडियो बहुत ज़्यादा नहीं बनाया और हम वापस जम्मो की तरह प्रस्थान कर रहे हैं क्योंकि हम कस्मीर से वापस आ रहे थे और थोड़ा भूक समय निकालकर हमने पत्नी टाप में ट्रेवल किया तो फाइनली दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बता हैं और अगर आपने हमारी यूट्यूब चैनल एंडलेस जरनी को अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दे थैंक यू